लेकिन फिर भी जो बच्चा अभी स्टार्ट कर रहा है उसको कोई सिस्टमेटिक नहीं मिलता। तो मैं आपके लिए इतना कर सकता हूँ, जो बच्चा आज से आज से जो इस कोर्स को बाय करता है उसकी वैलिडिटी एक साल कर दिए जाएंगे। अगर इन केस आपका पेपर क्लियर, वैसे क्लियर हो जाएगा अगर आप अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखेंगे, अगर इन केस आपका पेपर क्लियर नहीं होता तो मैं आपके साथ स्टैंड हूं, अगले साल मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाऊंगा, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। तो एग्जाम का ना आप लोगों के ऊपर काफ़ी प्रेशर है कि सर एग्ज़ाम को किस तरीके से हैंडल करें, तो मैं बस वही छोटा सा एक मैं चाहता हूं कि भाई कुछ पॉइंट्स बता दूं जिससे आपको जो आपको प्रॉब्लम हो रही है, सीबीसीएस वाले बच्चे स्पेशली जिनके अभी एग्ज़ाम है, एनईपी वालों के भी हालांकि एग्ज़ाम है, तो वो कर पाएँ। ईसॉप का मैं एक काम जो कर रहा हूँ सबसे पहले वो देखिए, मैं हर एक चैप्टर का एक इंपॉर्टेंट पार्ट बताने वाला हूँ। वीडियो लंबी हो सकती है, क्लास लंबी हो सकती है, मतलब एक घंटा तो लग ही जाएगा, लेकिन आपको एटलीस्ट पता चल जाएगा इस चैप्टर में हमें पढ़ना क्या है इंपॉर्टेंट। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं पहले चैप्टर से, और ये किसके लिए है सर? सभी में ये चैप्टर है, that is हमारा equity share capital. Equity share capital, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं सर, वो स्टार्टिंग से पढ़ने लगते हैं तो उन चीज़ों को भी पढ़ने में टाइम हमारा चला जाता है जिसको के मतलब एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रेलेवेंट नहीं है। तो इक्विटी शेयर कैपिटल में से क्या-क्या पढ़ना चाहिए हमें, मैं हर एक चैप्टर के ऊपर करूंगा, जितना मैं बता सकता हूं आज मैं बताऊंगा हर एक चैप्टर के ऊपर आप सभी स्टूडेंट को। तो सर इक्विटी मैं यानी मैं हर बार वैसे क्लास स्टार्ट करता हूं तो मैं टॉपिक्स बताता हूं कि इस चैप्टर में ये ये टॉपिक है, लेकिन आज मैं बताऊंगा कि आपको इस चैप्टर में ये ये पॉइंट्स हैं जिसे छोड़ना नहीं है। सबसे पहले इस चैप्टर की मैं थ्योरी की बात करूंगा। अब बच्चे बोलते हैं सर थ्योरी बता दीजिए हर चैप्टर में, तो मैं साथ के साथ हर चैप्टर के थ्योरी भी बताता जा रहा हूं कि क्या क्या है इस थ्योरी। इसमें दो थ्योरी काफी इंपॉर्टेंट है, नंबर वन और नंबर टू। एक तो है यूज ऑफ सिक्योरिटी प्रीमियम जो सेक्शन 52 है, और एक है reserve capital, reserve capital versus capital reserve, capital reserve. ये डिफरेंस ये पढ़ लीजिएगा, हर बार मैंने बताया है और क्लास के बीच में तो बताया ही बताया है। सर शेयर कैपिटल में इंपॉर्टेंट क्या है सर, एक आपको करना है यहाँ पे other than cash, other than cash, एक तो ये इंपॉर्टेंट है। और सर शेयर कैपिटल में क्या पढ़ें, और डायरेक्टली आपको पढ़ना है, और डायरेक्टली पढ़ना है आपको प्रोराटा प्रोराटा वाले क्वेश्चंस करने हैं डायरेक्टली। सर ये वीडियो रिकॉर्ड मिल जाएगी, कल एग्जाम है। हाँ बिल्कुल अनिकेत, जो उन बच्चों का कल एग्जाम है इसलिए मैंने मेन टॉपिक नहीं उठाया, हर बच्चों को रिकॉर्डिंग मिल जाएगी इसका। तो प्रोराटा, प्रोराटा के अंदर आपका जिसके अंदर फुल क्वेश्चन होता है, फुल क्वेश्चन सीधा वो उठा के करें, बीच वाले अगर आपने कभी भी पढ़ा हो तो अगर आप बड़े वाले क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे तो आपको इजीली आ जाएगा, बीच वाले क्वेश्चंस को करने में ना फंसे बिल्कुल भी, ठीक है ना, कि आप रिवीजन करने बैठ रहे हैं, चलो बेसिक एंट्री कर लें, चलो ये कर ले वो कर ले, नहीं, सीधा फाइनल क्वेश्चंस करना है। इसके अंदर आपको जो सिक्योरिटी प्रीमियम वाला क्वेश्चन होगा और आपका फेस वैल्यू वाला क्वेश्चन होगा, मैं बोलता भी जा रहा हूं शायद आपको याद आ जाए, जिसके अंदर apply, allotted, share forfeiture, then reissue होता है, वो सारी चीजें। यहां पे भी कुछ टॉपिक्स ध्यान रखने वाले हैं, कौन कौन से टॉपिक्स जिसके अंदर एक फुल पेमेंट कर दिया जाता है, फुल पेमेंट, फुल पेमेंट याद होगा, एप्लीकेशन पे ही बंदा आगे तक की पेमेंट दे जाता है, फुल पेमेंट एक वो इंपॉर्टेंट बनता है। दूसरा एक पार्टली री इशू जब होता है, पार्टली री इशू आपको याद होगा दस हजार शेयर मैंने दो हजार फोर फीचर किए, उसमें से चार सौ ही री इशू किए, सभी री इशू नहीं किए, एक वो इंपॉर्टेंट बनता है इसमें से। तीसरा fail to pay, fail to pay security premium, एक फोर फीचर होता है जब सिक्योरिटी प्रीमियम को पेमेंट करने में वो फेल हो रहा है। और एक लास्ट पॉइंट इसके अंदर जो करना है, forfeiture and reissue before final call, यानी हमने फोर फीचर करा अलॉटमेंट पे और शायद फर्स्ट कॉल पे री इशू कर दिया या बिटवीन कहीं भी री इशू कर दिया, तो एक ये वाला पॉइंट बनता है इसके अंदर। और बाकी के जितने भी क्वेश्चंस आप कर सकते हो वो आपके ऊपर है। मैंने बता दिया कि एग्जाम में क्वेश्चंस इसी पॉइंट के ऊपर पूछे जाएंगे। अगर पंद्रह नंबर का आया, अगर ये क्वेश्चंस आया तो ये क्वेश्चंस में भी आपका सात से आठ नंबर का आ सकता है, और ये आया तो इतने का आएगा। सर अदर देन कैश में कौन से वाला करना है टॉपिक? अदर देन कैश के अंदर सारा ही है, मेनली बिजनेस परचेज और वो प्रमोटर वाला भी करा रखा है। तो एक वन शॉट वीडियो देखोगे एक घंटे में ये कवर हो जाता है। ये आप लास्ट के क्वेश्चंस देखेंगे तो कवर हो जाएगा। ये पूरा का पूरा टॉपिक हमें याद रखना है सर शेयर कैपिटल में, जो कि पहला चैप्टर हमारा डन हो गया, जो मुझे बताना था कि क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, मैं पूरा बता दे रहा हूं इसके अंदर। दूसरा चैप्टर आ जाइए सर, बाय बैक या बोनस, बोनस शेयर। इसमें दो ही टॉपिक बनते हैं बोनस शेयर में सर। एक Fully paid up, fully paid up या फिर एक partly paid up share make fully paid up by way of bonus. दो ही टॉपिक है और मैं बताऊं ना तो दो घंटे में ये चैप्टर खत्म हो जाता है सर। पार्टली पेड अप दे रखा था, कॉल्स इन एरियर था, उसको बोनस के फॉर्मेट में फुल्ली पेड अप बनाया, तो यहाँ पे कुछ वो भी था कि भैया यहाँ पे सिक्योरिटी प्रीमियम यूज कर सकते हैं नहीं कर सकते, एक्सेप्शन केस बताया था बोनस वाले में, यहाँ सिक्योरिटी प्रीमियम यूज नहीं होगा। हाँ कैपिटल रिजर्व आप यूज करिए, बाकी की चीजें यूज करिए। एक आप नॉर्मल बोनस, नॉर्मल बोनस यानी आप fully paid up bonus issue कर दो। इसे छोड़ना नहीं है सर, ये डेढ़ घंटे के अंदर आपका डेढ़ से दो घंटे में चैप्टर खत्म हो जाता है। डेढ़ दो घंटे भी मुझे लगता है मैं ज्यादा बता रहा हूँ। इसके अंदर क्या है, मेनली आपको फटाफट से क्विकली दो एंट्री होता है, एक सीआरआर को आपको यूज करना, सिक्योरिटी प्रीमियम को यूज करना, सोर्सेस। अब यहाँ पे थ्योरी अगर आप पढ़ोगे इसका, तो थ्योरी में पढ़ना है आपको इस चैप्टर में से condition for bonus. Bonus issue करने के क्या क्या कंडीशन है, आपके कितने पुराने शेयर्स होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आज शेयर आपने इशू करा कल बोनस इशू कर दें, कितना पुराना शेयर होना चाहिए, क्या क्या अप्रूवल चाहिए, क्या क्या आपको आ, आ, से, सेबी से अप्रूवल के साथ साथ क्या क्या आपको पास करने हैं, एसआर या आपको क्या क्या करना है। फ्राइडे, यश का कहना है कि सर फ्राइडे। यश आपका डाउट देखा गया था, आप मैनेजमेंट वाले नंबर से कॉर्पोरेट की डाउट पूछने की कोशिश कर रहे थे, तो जो कॉर्पोरेट वाले आपका रजिस्टर्ड नंबर है उससे भेजोगे तभी होगा। और इनफैक्ट फ्राइडे की आप बात कर रहे हैं, मैं आपसे बात करता हूं कल, कल ही करा था ना, कल तक मैंने खुद बैठ के सारे डाउट सॉल्व किए हैं। तो आपको जो डाउट भेजना भी है ना कुछ बच्चों को, तो आपको डाउट भेजना है, आपने अगर दो नंबर से दो कोर्स बाय कर रखे हैं तो रजिस्टर, क्योंकि हर बच्चों को अलग अलग नंबर अलॉट है, तो उससे भेजोगे तो जल्दी सॉल्व हो जाएगा। सर लास्ट ईयर के ई आर सी बी एस वालों की थ्योरी कितने मार्क्स की आएगी, उसमें से थ्योरी मान के चलो एक पंद्रह से बीस नंबर का थ्योरी तो रहता ही रहता है, कैसे भी कर लो। ये हो गया बोनस शेयर, फटाफट आगे बढ़ते हैं, दो चैप्टर हो गया। इसके बाद इसके साथ साथ आपको कर लेना चाहिए बायबैक। सर बायबैक में क्या है, एक तो आपका सिंपल सिंपल बायबैक यानी जो भी क्वेश्चन में बोला हुआ है उतना बायबैक कर लोगे। और बायबैक के अंदर क्या क्या कंडीशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से। कंडीशन जैसे कि बायबैक करने से पहले हमें ये ध्यान रखना चाहिए शेयर्स को कि मैक्सिमम बायबैक कितना हो सकता है यहाँ पे, 25%। और दूसरा क्या हो सकता है, अगर B board of director buyback करे तो सिर्फ 10% हो सकता है। एक बायबैक करने का टेस्टिंग ये इंपॉर्टेंट है कि हम इस शेयर्स को बायबैक करने के लिए मिनिमम बायबैक कितना किया जाएगा, ये इंपॉर्टेंट है, मिनिमम बायबैक। अगर आपको ये वीडियो अवेलेबल नहीं है तो इसको मैं अलग से रिकॉर्ड करके डाल दूँगा मिनिमम बायबैक, जिसको इक्वेशन भी बोल सकते हो आप, ठीक है। बस बायबैक में ये नहीं है, अगर बोनस और बायबैक करोगे डेढ़ से दो, दो से तीन घंटे में दोनों खत्म हो जाता है। बायबैक की एंट्री क्या होती है सर, बायबैक बैंक को पहले ट्रांसफर करना है, यानी सर आपको करना है buyback bank account debit to bank, और उसके बाद फिर आपको बायबैक करने के लिए सिक्योरिटी प्रीमियम जो भी है सीआरआर क्रिएट करना है, और फिर आप इक्विटी शेयर होल्डर को पेमेंट कर देना है, दैट्स इट, और कुछ नहीं है। I am from Hansraj college DU, Devashish का कहना है sir one more thing, last year के एग्जाम सॉल्व कर दीजिए। हाँ, लास्ट ईयर के कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं बच्चों के, उसको सॉल्व करने की मैं कर रहा हूँ। तो thank you so much and sir once more thing, बिल्कुल मैं कमेंट भी देखता जा रहा हूँ और मैं ये टॉपिक वाइज बता रहा हूँ, तो शायद कुछ बच्चों को ये टेस्टिंग वाला शायद पार्ट ना हुआ हो, मैं आई एम श्योर नहीं हूँ मैं, अगर हो गया तो बहुत अच्छी बात, नहीं हुआ तो आप कमेंट में या फिर आप जो डाउट वाले नंबर पे क्वेरी भेज दीजिएगा, नहीं हुआ है तो मैं इसको अलग से करा दूँगा, आधे घंटे का हार्डली टॉपिक है, समझने वाली चीज है। इसके बाद आ जाओ, बायबैक हो गया, बोनस हो गया, राइट इशू नाम का कोई चैप्टर ही नहीं बचता, कोई टॉपिक ही नहीं बचता, बहुत सिंपल है, एक क्लास है, एक घंटे की, देखिए बात खत्म। बायबैक बोनस ये अटैच होगा किसके साथ सर, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल के साथ। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल सर इसमें क्या करना है, ये इंपॉर्टेंट है। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल में आपको एक तो रिडम्पशन करना है, रिडम्पशन कैसे, सिंपल, ठीक है, सिंपल रिडम्पशन, मैंने बोला दस हजार शेयर है, उसका प्रेफरेंस शेयर रिडम्पशन करना है, एक तो ये टॉपिक बनता है। एक बनता है हमारा जो इंपॉर्टेंट है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को रिडम्पशन करना है by issue minimum number, number of equity share capital. अब देखो जो बच्चे पढ़ लिया है, जिन बच्चों ने, उनको रिवीजन में हेल्प मिल सकती है इस वीडियो से, और जिन बच्चों ने पढ़ा ही नहीं तो उनको क्या पता चलेगा कि मिनिमम नंबर क्या था प्रेफरेंस शेयर में, तो उन्हीं बच्चों को हेल्प मिलेगी इस वीडियो से जिस बच्चे ने पढ़ रखा है, या फिर जो बच्चा पढ़ने की तैयारी करे तो ये टॉपिक आए तो इसको आप मार्क कर लीजिएगा, सर ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है। और क्या है sir, preference share holder could not trace, preference share holder हमें मिले ही नहीं, could not trace, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। सिंपल वाले चांसेस कम होते हैं, ये वाला पॉइंट आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगले पॉइंट की बात करते हैं सर, लास्ट पॉइंट इसके अंदर sir, preference share capital equation method, equation method, एक तो ये पढ़ना है प्रेफरेंस शेयर। बैलेंस शीट तो सबके साथ ही है भाई साहब, बैलेंस शीट सबके साथ है, बैलेंस शीट आना चाहिए, चाहे मैंने शेयर्स वाला लिखवाया हो चाहे ये लिखवा रहा हूँ। तो इसके अंदर ये पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। लास्ट टॉपिक कहाँ लिखूं, चलो इधर कर देता हूँ। एक है कन्वर्जन, है ना, छोटा सा टॉपिक है कन्वर्जन, कन्वर्जन, ये टॉपिक्स करने हैं सर। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर मैं इंपॉर्टेंट लिख रहा हूं और जो इस एग्जाम से रिलेटेड जो मुझे लगता है कि सर इंपॉर्टेंट है उसके हिसाब से लिखा। ये हो गया हमारा प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। इसके अंदर ये ये टॉपिक्स को कवर करें और एक टॉपिक को कराने में मुझे लगभग लगभग 20 मिनट लगता है समझाने में, कॉन्सेप्ट कराने में। तो आप ये टॉपिक करके, और मैंने सारे के सारे आपके फोल्डर्स अपडेट कर दिए हैं। कुछ क्वेश्चंस कह रहे थे बच्चे सरेंडर वाले नहीं मिल रहे, वो भी डाल दिया। कुछ बच्चे कह रहे थे एक्स इंटरेस्ट कम इंटरेस्ट नहीं मिल रहा है, वो भी डाल दिया। अब हर क्वेश्चंस के ऊपर जो ये टॉपिक्स मैं लिख रहा हूं ना, कल ये सारे टॉपिक्स भी अपडेट हो जाएंगे आपके फोल्डर के ऊपर, ताकि आपको ढूंढने में दिक्कत ना हो। वैसे स्टार तो लगा ही रखा है sir. Sir redemption, आ, sir redemption का अपलोड कर दो इन्वेस्टमेंट पर्पस, ठीक है अभी मैं बता देता हूँ, अभी अपडेट हुए हैं, अगर आपने फोल्डर नहीं चेक किया हो तो फिर आपको हो सकता है, लेकिन जो जो टॉपिक्स बोल रहे हैं एक बार देखिएगा, सारा का सारा मैक्सिमम अपलोड किया है। डिबेंचर सर, डिबेंचर के अंदर दो पार्ट आ जाते हैं सर, एक आ जाता है इशू, एक आ जाता है सर रिडम्पशन। एक आ गया इशू और रिडम्पशन। इशू में क्या क्या टॉपिक इंपॉर्टेंट है? Issue on the term of redemption, ये वाला इंपॉर्टेंट है, जिसके अंदर आपका था redeemable at par, redeemable at premium, redeemable at discount, issue at par, एक ये वाला टॉपिक इंपॉर्टेंट है। दूसरा other than cash, OTC, other than cash, other than cash, cash, एक ये पार्ट इंपॉर्टेंट हो गया सर। इसके बाद सर कोलेट्रल सिक्योरिटी, छोटा सा पांच मिनट का टॉपिक है, एंड इंटरेस्ट।
ये टॉपिक्स इसके अंदर इशू के अंदर इतना ही टॉपिक करना है। मैंने हालांकि स्टार्टिंग में बहुत सिंपल सिंपल और ज़्यादा टॉपिक भी करवाया है, तो वो टॉपिक्स तो सिंपल वाले नहीं पूछे जाएंगे एग्जाम के अंदर। इन टॉपिक में से ये आगे बढ़ के आया है तो इन टॉपिक में से कहीं ना कहीं आपके पूछे जाएंगे। सर होल्डिंग अमेलगमेशन रिकंस्ट्रक्शन देख कर करना पड़ेगा क्या? होल्डिंग अमेलगमेशन रिकंस्ट्रक्शन देख कर ही करना पड़ेगा क्या? बार बार टाइप करके आपने भेज दिया यस, वही तीन चार बार। सर थ्योरी का चैप्टर में से क्या आएगा? मैं बताता जा रहा हूँ, इंपॉर्टेंट हर, आपको बस पेशेंस रखना है, सुनते जाना है। सर इसमें से थ्योरी आएगा जस्ट एक कोलेटरल सिक्योरिटी क्या है, थ्योरी कोलेटरल सिक्योरिटी। पीछे मैंने बताया बायबैक के कंडीशन, बोनस के कंडीशन, शेयर्स में बताया प्रीमियम, और ये मैं साथ के साथ बताता जा रहा हूँ, और थ्योरी वाले पॉइंट्स भी डल गए हैं आपके फोल्डर में। सर ये रिडम्पशन वाला चैप्टर इंपॉर्टेंट है। रिडम्पशन में क्या आ सकता है? एक तो सिंपल रिडम्पशन, मैं साथ के साथ टॉपिक बोल रहा हूं, कई बार ऐसा होता है ना कि मैं लिखना चाह रहा हूं लेकिन मेरे पास वो वर्ड नहीं मिल पा रहा कि क्या टॉपिक बताऊं, तो मैं बता देता हूं। सिंपल रिडम्पशन में वही था, डीआरआर क्रिएट करना, डीआरआई क्रिएट करना, du करना, पेड करना, ये सिंपल रिडम्पशन हो गया, ठीक है ना। ये तो हो गया सिंपल रिडम्पशन। इसके बाद इसके अंदर क्या करना है, सिंकिंग फंड, इसके भी कुछ क्वेश्चन डाले हैं। टेन ईयर वाले बच्चे ना, बहुत बच्चे पूछ रहे थे टेन ईयर, तो मैंने ना टेन ईयर के काफी क्वेश्चंस डाले हैं आपके फोल्डर में टेन ईयर के नाम से, आप जाके चेक करना, अगर वो वाले क्वेश्चंस मिल जाते हैं तो ओके, ठीक है। टेन ईयर वाले टॉपिक्स डाले हैं। इसके बाद एक है कन्वर्जन। कन्वर्जन सर कन्वर्जन में क्या कराओगे आप? कन्वर्जन के अंदर आपको सिंपल सा है, एक क्वेश्चन करवाया है जिसके अंदर याद होगा कि seven one lakh seventy one thousand total था, जिसमें से तीन ऑप्शन दिए थे मैंने डिबेंचर होल्डर को। ए के आप प्रेफरेंस शेयर ले लो, बी सेकंड हैंड डिबेंचर ले लो, या थ्री कैश ले लो, तीनों ऑप्शन आ गया था उसके अंदर। तो वो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था। मैं क्वेश्चंस का नाम भी बताता जा रहा हूं जिसमें आपका पूरा कॉन्सेप्ट कवर हो जाता है। सिंकिंग फंड के दो से तीन क्वेश्चंस कराएं, वो दो से तीन, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्जाम में आने के बहुत चांसेस बनते हैं। इसके बाद आ जाता है ex interest and cum interest, ex interest and cum interest. इसके टॉपिक मैंने कराए थे, वीडियो मिल नहीं रहा था तो बच्चे बोल रहे थे कि सर ये मिल नहीं रहा, पता नहीं कहाँ है, तो आज दोबारा से मेरे पास एक रिकॉर्डेड मैंने बहुत ढूंढा, मिला मुझे, मैंने डाल दिया, ये अपलोड कर दिया मैंने, ठीक है ना। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, इसमें से ये पूछे जाएंगे आपके। तो ये टॉपिक्स आपके हैं रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर में। सिंपल करना है, सिंकिंग फंड करना है, कन्वर्जन करना है, एक्स इंटरेस्ट कम इंटरेस्ट करना है, खत्म, और ज्यादा कुछ दिमाग लगाना नहीं है इसके अंदर। तो शायद आपको हेल्प मिल पाए मैं। और ये पूरा का पूरा इसमें से एक क्वेश्चन बनने के पूरे पूरे चांसेस बनते हैं आपके, एक क्वेश्चन पूरा बनने का चांसेस है। सर इसमें थ्योरी क्या बन सकता है? थ्योरी के डीआरआर क्रिएट करने के क्या कंडीशन है, इसमें से थ्योरी बनता है सर डीआरआर क्रिएट करने के कंडीशन, याद है आपको?
कि प्राइवेट कंपनी को 10 परसेंट, लिस्टेड कंपनी को कुछ भी नहीं करना, बैंकिंग कंपनी को कुछ भी नहीं करना, तो वो वाले कंडीशन जो रूल आपका था 2014 वाला वो देखना है। तो ये डिबेंचर का हो गया। यूनिट नंबर वन जो मोटे मोटे चैप्टर थे, इसॉप और अंडरराइटर की बिल्कुल बात नहीं करूंगा क्योंकि मैंने अभी बताया नहीं है आपको, और सीबीसीएस में है भी नहीं, ना के बराबर मान के चलो। सीबीसीएस में इसॉप तो है, अंडरराइटर नहीं है। सर यूनिट वन के क्वेश्चंस फुल फ्लैश करवा दो जिसमें सारे टॉपिक कवर हो जाए। अरे यूनिट वन के एक क्वेश्चन में तो हो नहीं सकते ना वो, तो सारे पॉसिबल ही नहीं है वो तो, वो तो मैं टॉपिक्स बताता जा रहा हूं। इसके बाद आ जाओ, अब आ जाते हैं sir unit two, that is a final account. इसमें बच्चे पजल रहते हैं तो उसको भी थोड़ा सिंप्लीफाई कर दूं। एक तो आपका प्रोविजन फॉर टैक्स आपको फोर्थ फिफ्थ क्लास में मिलेगा, ये मैंने करवाया था कि भाई पिछले साल का प्रोविजन है, एडवांस है, ये वाला टॉपिक, ठीक है। और एक P and L appropriation, P and L appropriation यानी रिजर्व एंड सरप्लस का नोट, या कह सकते हो रिजर्व एंड सरप्लस का नोट। अगर क्वेश्चन टुकड़ों में आया है तो इस तरीके से देंगे वो। और एक फुल बैलेंस शीट वाला, फुल बैलेंस शीट वाला क्वेश्चंस करना है इसमें से, ठीक है। और इसी में से एक आ जाता है सर अभी नया, मतलब कि एक दो साल से पूछ लेते हैं, आ, क्या नाम से था, एक टॉपिक था इक्विटी स्टेटमेंट है, statement of equity, statement of equity ये पूछा जा रहा है। तो शायद वीडियो में मैंने कराया नहीं कराया, आपको एक बार ये वाला पॉइंट देखना, जो नहीं कराया मुझे डाउट में वो मैं बोलता जा रहा हूं। ये मुझे याद है कराया, ये कराया है, ये कराया। अगर ये वाला कुछ पॉइंट्स पेंडिंग है, फुल ये वाला रिजर्व एंड सरप्लस का सिर्फ नोट बनाना है इसके अंदर, ठीक है ना। ये क्लास नंबर शायद आपको सिक्स में मिलेगा जाके, ठीक है। मैं क्लास नंबर भी बता देता हूँ सिक्स, और टॉपिक्स भी मैं डलवा दूंगा ताकि भाई बच्चों को दिक्कत ना हो। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट इसके अंदर ये है, ये क्वेश्चंस आपका एक अठारह नंबर का पूछा जाएगा, और अगर सीबीसीएस है तो एक क्वेश्चन पंद्रह नंबर का पूछा जाएगा, जिसमें P and L balance sheet करने का क्या तरीका है। सबसे पहले तो आप बैलेंस शीट को पूरे फॉर्मेट को देख लीजिए अच्छे से। आप मान के चलिए कुछ बच्चे बोलते हैं सर फाइनल अकाउंट बड़ा है, नहीं, एक घंटा डेढ़ घंटा दो घंटा लगाइए, एक एक करके चीजों को समझिए बैलेंस शीट वाले पॉइंट को, और उसको करने के बाद सो ऑन फिर आपको आगे बढ़ना है और सारे एडजस्टमेंट को देखना है और दो से तीन क्वेश्चन अपने हाथ से करने हैं जिससे कि आपका हाथ बिल्कुल अच्छे से बैठ जाएगा। स्टेटमेंट इक्विटी वाला पेंडिंग है, ओके नहीं करवाया। सर प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन कहाँ आएगा अगर बैलेंस शीट में हो? प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन सीधा बैलेंस शीट के एसेट्स में से माइनस कर दो, बात खत्म, अगर ट्रायल बैलेंस में दे रखा हो तो। ये unit number two final account का था, मैं यूनिट वाइज नहीं कर रहा। चलो अब अब अगला पॉइंट है कैश फ्लो स्टेटमेंट।
Cash flow statement sir इसमें तीन एक्टिविटी है, बताने की जरूरत है नहीं अगर आपने करा है। Operating activity, operating activity, investing activity और फाइनेंसिंग एक्टिविटी। आपको या तो सिर्फ ऑपरेटिंग एक्टिविटी का क्वेश्चन आ जाएगा, या इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का आ जाएगा, या फिर फाइनेंसिंग का आ जाएगा, या फिर तीनों को प्लस करके एक क्वेश्चन बनाया जाएगा। इसमें कोई ऑप्शन नहीं है, कोई चॉइस नहीं है आपको कि ये करना है, ये पूरा ही इंपॉर्टेंट बन जाता है। अगर पेपर टुकड़ों में आया, टुकड़ों में मतलब एक क्वेश्चन के पांच पार्ट, दूसरे क्वेश्चन के पांच पार्ट, तो वो ये जरूर करेंगे कि एक ऑपरेटिंग एक्टिविटी का पार्ट दे दिया, दूसरा कुछ और पार्ट दे दिया, इस तरीके से चलेगा। तो इसके अंदर तीनों के तीनों ही इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर कोई इंपॉर्टेंट बताने वाली चीज नहीं है। कैश फ्लो स्टेटमेंट के भी टेन ईयर के क्वेश्चंस, जितने टेन ईयर के अंदर क्वेश्चंस थे, मैक्सिमम क्वेश्चंस अपडेट किए हैं, फोल्डर में जाके देखना। आज मैंने अपडेट कर दिया क्योंकि बच्चे टेन ईयर प्रैक्टिस करते हैं तो उनको डाउट आ जाता है, तो वो भी इसके अंदर मैंने अपडेट कर दिया है, तो आप देख सकते हो। सर डाउट क्लियर ऑडियो में भी भेज दिया है, प्लीज अभी चेक कर लेते हैं। मयंक भट्ट का सिकता सर, मुझे सिकता का तो आज भी डाउट था, डाउट था कि सिकता का हुआ इसका क्लियर। तो इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन सिकता मैंने खुद अपने हाथों से डाला है। Surrender of shares class number आप जाइए और सात देखिए, मेरे ख्याल छह या सात सिकता आपका सरेंडर ऑफ शेयर्स वाला था, वो डाल दिया वीडियो। चलिए ये हो गया आपका कैश फ्लो। अब मैं बात करने जा रहा हूं सर रेशो। ये सिर्फ एनईपी वाले बच्चों के लिए है। चलो ये तो हटा देते हैं, पहले कॉमन कॉमन ले लेते हैं फिर वैसे ले लेंगे। इसके बाद आ जाइए sir internal reconstruction. Internal reconstruction, इसके अंदर एक क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करना है जिसमें आपको जर्नल भी करना होगा, जर्नल भी करना होगा, प्लस आपको बैलेंस शीट भी करना होगा, प्लस रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट भी करना होगा, रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट भी करना होगा। एक तो पूरा क्वेश्चंस करना होगा बिल्कुल सिंपल सा लेके। सर इंपॉर्टेंट क्या क्या है इसके अंदर? When old balance sheet not given, जब ओल्ड बैलेंस शीट नहीं देता तो एक तो ये पार्ट इंपॉर्टेंट है, और सर क्या इंपॉर्टेंट है? एरियर वाला, arrear of preference share capital, arrear of preference share capital dividend, जिसके अंदर गिवन है और जिसमें आठ दस, इसके अंदर एडजस्टमेंट आएगा। अगर पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आया तो मान के चलो दस से बारह एडजस्टमेंट जरूर होगा, ठीक है ना। आप कम एडजस्टमेंट की इसमें उम्मीद तो कर ही नहीं सकते। इसके अंदर प्रैक्टिस माँगता है, और प्रैक्टिस किस चीज का, करने का प्रैक्टिस नहीं, जो एडजस्टमेंट दे रखे हैं ना उस एडजस्टमेंट के लैंग्वेज को समझने का प्रैक्टिस माँगता है इसके अंदर, क्योंकि रिकंस्ट्रक्शन से आसान चैप्टर कोई नहीं है और इससे टेढ़ा लैंग्वेज किसी का भी नहीं है। ये लैंग्वेज घुमा के पूछेगा, इसका इतने परसेंट वो ले गया तो उतने परसेंट इसने डाउन कर दिया तो वो है। समझ में आने के बाद एंट्री आपको अगर मैं समझा दूं ना उस लाइन को, अगर कोई पेपर में आ जाए आपके एग्जाम में बोले मैं रिकंस्ट्रक्शन की सारी एंट्री को हिंदी में ट्रांसलेट कर देता हूं, तो जिस बच्चे ने एक क्लास भी देखा हो वो फटाफट से उसको निपटा देगा। लेकिन बस मेन है अंडरस्टैंडिंग करना, फायदा नुकसान तो बच्चा कंपेयर कर लेता है। तो इसके अंदर ये है। इसके बाद सीबीसीएस वाले बच्चे हो चाहे कोई भी हो, एक बार सरेंडर वाला कर लेना आप, सरेंडर ऑफ शेयर्स वाला कर लेना। इसको इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन के नाम से जाना जाता है आपका। इसके बाद एमलगमेशन आता है, एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन। तो इसमें भी ऐसा कोई टॉपिक वाइज नहीं बना हुआ कि इसके अंदर से मैं बाइफिकेट करूँ, जैसे कि मैं बाकी चैप्टर में कर पा रहा था, तो इसमें कोई बाइफिकेशन नहीं। रिकंस्ट्रक्शन सर इसमें से क्या इंपॉर्टेंट है, पूरा करना है सर। जैसे शेयर कैपिटल में से मैंने बता दिया, जैसे मैंने डिबेंचर में से बता दिया, तो इसमें हम टॉपिक को बाइफिकेट नहीं कर सकते, लेकिन मैंने वीडियो के अंदर स्टार लगा रखे हैं जिससे कि आपको फायदा मिलेगा। ध्यान से देखना। चलिए सर, सर पे का क्वेश्चंस एक क्लास में सॉल्व करा दो, प्री वाई का क्वेश्चंस एक क्लास में सॉल्व करा दो, करा देंगे बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं है। सर सीएफएस का जे आर मोंगा से सा, आ, सारे कर लिए हैं, इतना इनफ है, बहुत इनफ है सिकता, कोई डाउट नहीं होगा। आप टेन ईयर के निपटा दो, टेन ईयर के सोल्यूशन भी डाल दिए, बस देख लो, ओवरव्यू देख लो कहाँ कहाँ एंट्री जा रहा है। मैंने बिफोर और आफ्टर वाला जो डिफरेंस था वो भी बता दिया, बहुत बच्चे डाउट पूछ रहे थे, उसका वो क्लियर हो गया। जब बैलेंस शीट नहीं है तो मेमोरेंडम बैलेंस शीट बनाएँगे, बिल्कुल सही अमित आपने बोला कि सर मेमोरेंडम बैलेंस शीट ही बनाया जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, धीरे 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 आगे बढ़ जाते हैं। सर इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन के बाद एमलगमेशन, एमलगमेशन इसमें कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एक तो आपको इसमें, इसमें से थ्योरी भी पक्का आएगा, ध्यान रखना, थ्योरी एमलगमेशन में से पक्का आएगा। कुछ बच्चे बोलते हैं sir theory theory theory, amalgamation में से तो हमेशा पक्का थ्योरी आता है। सर इसके अंदर, अरे कैसे लाइन खींच रही है सर, इसके अंदर एक तो आपको परचेज कंसिडरेशन निकालना आना चाहिए, परचेज कंसिडरेशन, इसके अंदर परचेज कंसिडरेशन निकालने का एक अलग से क्वेश्चंस आ सकता है। इसके जो मेथड्स हैं अलग-अलग, जैसे कि नेट एसेट्स मेथड याद होगा अगर आपने करा है, नेट पेमेंट मेथड, और तीसरा हमारा था इंट्रिंसिक मेथड या फिर स्वाइपिंग मेथड। ये इसके अंदर मेथड्स थे। एक तो सबसे पहले आप जब भी अमेलगमेशन स्टार्ट करें तो फॉरगेट क्या जर्नल एंट्री है, सब कुछ भूल जाएं कि क्या बायर की बुक होगा, क्या सेल, सेलर की बुक होगा, सब कुछ दिमाग से निकाल दें। पहला प्रायोरिटी रखिए कि भैया पीसी निकालना सीखूंगा। पीसी निकालने के तीन मेथड है, तीनों मेथड से एक एक सवाल कर लेंगे। मैंने कराया भी ऐसे है कि पहले मैंने तीनों मेथड के एक एक पीसी निकालना सिखा दिया है, परचेज कंसिडरेशन कैसे होता है। चलिए एक तो ये हो गया। इसके बाद, इसके बाद आपको करना है बुक्स ऑफ बायर। और सर अमेलगमेशन का एक और पॉपुलर नेम है, बच्चा बहुत कंफ्यूज होता है। मैंने एक बार बच्चे को बोला कि भाई पूरा चैप्टर करा दिया और एग्जाम में आया, बोला सर मैंने रिकंस्ट्रक्शन का चैप्टर क्वेश्चंस बड़े आसान से कर लिया, ये मेरे को समझ में आया, ये मैंने कर लिया। मैंने दिखाओ, तो जब मैंने देखा तो उस क्वेश्चंस के ऊपर था एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन। उसने बोला सर ये वाला जो क्वेश्चन है ना, क्वेश्चन में लिखा हुआ था रिकंस्ट्रक्शन, ये वाला मैंने कर लिया, रिकंस्ट्रक्शन का क्वेश्चन आसान आया था। मैंने बोला ये रिकंस्ट्रक्शन तो था ही नहीं, ये कौन सा चैप्टर था, ये तो एमलगमेशन था। तो उस बच्चे को लगा है, मैंने तो रिकंस्ट्रक्शन देखा और कर लिया। तो इस बात का ध्यान रखना है, एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन भी लिखा आ सकता है, तो ये नहीं रिकंस्ट्रक्शन देखा और उसके पीछे भाग गए, इंटरनल है या एक्सटर्नल है ये जरूरी देखना है आपको, ठीक है ना। तो इससे पता चलेगा एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन। एक में books of buyer, books of buyer में क्या पढ़ना है सर, जर्नल और एक बैलेंस शीट, दैट्स इट, और कुछ भी नहीं है, जर्नल और बैलेंस शीट। अगर ये आपसे तीनों पार्ट मिला दे, पीसी भी निकलवाए, जर्नल और बैलेंस शीट दोनों आ जाए, जर्नल बैलेंस शीट जब दोनों आ जाता है तो दोनों आने में आपका, आ, 15 से 19 नंबर का क्वेश्चन बन जाता है। ये क्या था, सबसे पहले पीसी को डिस्चार्ज करो। कैसे डिस्चार्ज करोगे, परचेज कंसिडरेशन इक्विटी जो भी दोगे, फिर सारे उसके बुक्स ऑफ एसेट्स को मार्केट वैल्यू पे कवर करो, जो भी एसेट्स दे रखा है सबको खरीदो, फिर डिबेंचर होल्डर का पेमेंट करो, फिर कोई क्रेडिटर का पेमेंट करो, फिर कोई एक्सपेंस है तो उसकी एडजस्टमेंट एंट्री करो, एमलगमेशन एडजस्टमेंट की एंट्री करो। तो ये सारी चीजें वीडियो में बहुत अच्छे से कराया रखा है जिसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये वाला इंपॉर्टेंट है जो पढ़ना है आपको इसमें, और ये वाला भी इंपॉर्टेंट है। तीसरा पॉइंट बनता है हमारा books of seller. Books of seller या तो बुक्स ऑफ बायर पे आएगा या बुक्स ऑफ सेलर पे आएगा। इसमें क्या है, पहला बनेगा रियलाइजेशन अकाउंट, इसमें भी बनेगा रियलाइजेशन। इसमें जर्नल एंट्री मत सीखना, अगर दे भी रखा हो कहीं किताब में तो भूल जाओ, उसको जर्नल एंट्री मत करो, सिर्फ एक रियलाइजेशन अकाउंट कर लो। एक आएगा आपका इक्विटी शेयर होल्डर अकाउंट और एक आएगा आपका प्रेफरेंस शेयर होल्डर अकाउंट।
और एक आएगा आपका बैंक अकाउंट, एक आएगा, ये क्या हो गया, अच्छा एक क्लिक हो गया, ये बैंक को डैंक कर दिया इसने तो, अरे ये तो मिट भी नहीं रहा। बैंक अकाउंट, ये है आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट। इसके अंदर एक मर्जर वाला पॉइंट आ जाता है जिसको आप बस देख के चली जाइएगा, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बहुत बच्चे परेशान होते हैं मर्जर वाला पॉइंट। सर इन सब में से सबसे इंपॉर्टेंट बताओ, तो सब में से सबसे इंपॉर्टेंट ज्यादातर मैंने देखे हैं क्वेश्चन, एक तो परचेज कंसिडरेशन का आता है इंपॉर्टेंट, वैसे तो तीनों इंपॉर्टेंट है लेकिन फिर भी इसमें से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट एक सेलर का आता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये भी मैं तो इसमें से देखो चॉइस नहीं, पढ़ने का तरीका सिंपल भैया, मैंने सबसे पहले सारे के सारे परचेज कंसिडरेशन निकाल लिया, बुक्स ऑफ बायर की एंट्री सीख लिया और बुक्स ऑफ सेलर की एंट्री सीख लिया, ठीक। एग्जाम में जब जाओगे, जिन बच्चे के पूरा अच्छे से कराए वो तो पूरे अच्छे से अच्छे से लाइन खींच के सब कुछ करना है। जिन बच्चों ने शुरू से कुछ भी नहीं किया, बस सोच रहे हैं कि लास्ट टाइम पे मूवमेंट पे कुछ पास होने का बता दो सर कैसे पास हो जाए नहीं हो जाए, तो वीडियो देखिए और एक बार हाथ से एंट्री करिए। क्वेश्चंस को छोड़ना नहीं है, आपको आधी एंट्री आ रही है तो आधी एंट्री भी करके आना है एग्जाम में ताकि आपको मार्क्स मिले। और जो भी एंट्री करो नीट एंड क्लीन करो ताकि एग्जामिनर वहां पे देख के नंबर दे पाए आपको। इसके अंदर से थ्योरी क्या आएगा सर, आपका थ्योरी आएगा कि मेथड ऑफ एमेलगमेशन बता दो। एमेलगमेशन में मेथड क्या है, ए एस फोर्टीन, इसके ऊपर कौन सा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड लगता है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फोर्टीन लगता है। इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन और एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन में डिफरेंस बता दो और सारे के सारे मेथड्स बता दो। मर्जर में एमेलगमेशन में क्या डिफरेंस है और इसके अंदर एमेलगमेशन ऑब्जॉर्प्शन में क्या डिफरेंस है। तो मैंने वीडियो में बताया ऑब्जॉर्प्शन क्या होता है, एमेलगमेशन क्या होता है, मर्जर क्या होता है। तो ये कुछ थ्योरी इसमें से निकल के आता है जो कि एग्जाम के अंदर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मानवीय कहना सर थ्योरी, ठीक है। आगे आ जाते हैं सर, एमेलगमेशन हो गया। अब कुछ एक चैप्टर यहां तक, चाहे बच्चा सीबीसीएस का हो चाहे बच्चा एनईपी का हो, ये चैप्टर कॉमन है, इस चैप्टर में कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। कहीं बोलो सर हमारे में है हमारे में नहीं है, तो ये बिल्कुल कॉमन है जिसको आपको टॉपिक वाइज करना ही करना है। अगली बात करते हैं सर, अब मैं बात करता हूं पहले थोड़े से बच्चे जो ज्यादा डरे हुए हैं, दैट इज सीबीसीएस वाले बच्चे ज्यादा डरे हुए हैं, तो उसका अगला चैप्टर आता है sir that is holding.
होल्डिंग कंपनी, इसको पेरेंट कंपनी के नाम से भी जानते हैं, होल्डिंग कंपनी कह लो या फिर पेरेंट कंपनी के नाम से भी जाना जाता है, और भी काफी सारे होल्डिंग सब्सिडरी कंपनी के भी नाम से जाना जाता है। इसके अंदर जब भी करने बैठो तो सबसे पहले सभी का आप माइनॉरिटी इंटरेस्ट, एमआई लिख रहा हूं शॉर्ट फॉर्म में, ये सीबीसीएस वाले बच्चे देखें, एनईपी वाले बच्चों को कोई समझने की जरूरत है ही नहीं, उनके सिलेबस का पार्ट ही नहीं है। इसमें माइनॉरिटी इंटरेस्ट निकालना आता है एमआई, उसके अंदर आपके बहुत सारे टॉपिक्स बने हुए हैं। बोनस शेयर के केस में इसमें इंपॉर्टेंट वाला पार्ट है, और भी बहुत सारे इसके अंदर पार्ट्स हैं जो कराए हुए हैं। दूसरा फिर एक बैलेंस शीट बनाना। सर जो ऑप्शन आएंगे आपके चॉइस में, ये ये ऑप्शन रहेगा माइनॉरिटी इंटरेस्ट और ए पार्ट और बी पार्ट में एक छोटा सा थ्योरी आ जाएगा होल्डिंग कंपनी के ऊपर, और बैलेंस शीट वाला होगा तो ये पूरा का पूरा पंद्रह नंबर का क्वेश्चन बनेगा। यानी होल्डिंग के ऑप्शन में होल्डिंग ही है, फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन बनने वाला है। एक बार ऑप्शन पे भी चर्चा कर लेते हैं कैसे कैसे बनेगा सर। एक क्वेश्चन इसका आ सकता है और ये एक, दो, तीन, इन तीनों को मिला के एक क्वेश्चन बनाया जा सकता है। इसके बाद डिबेंचर का एक क्वेश्चन बनाया जा सकता है, फाइनल अकाउंट का एक क्वेश्चन आएगा, कैश फ्लो स्टेटमेंट का एक अलग क्वेश्चन आएगा सीबीसीएस वालों का, एनईपी वालों के लिए ये चॉइस में आ जाएगा। इसके बाद इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन और एमेलगमेशन के बीच में चॉइस बनता है, तो मैं प्रायोरिटी देता हूं इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन और एमेलगमेशन को भी, जिसने कर लिया उसे छोड़ के नहीं जाना, और होल्डिंग। अब आ जाता है सर और कुछ, अब मैं जितनी भी बात करूंगा वो एनईपी वाले बच्चों के लिए करूंगा कि एनईपी में कौन कौन से चैप्टर हैं। सर एक तो है valuation of goodwill, of goodwill. Sir valuation of goodwill के अंदर काफी सारे मेथड्स हैं, जैसे एवरेज प्रॉफिट है, कैपिटलाइजेशन मेथड है, जैसे ट्वेल्थ में सीखा था उसी से कुछ मिलते जुलते हैं, फेयर मार्केट वैल्यू मेथड है, तो ये इंपॉर्टेंट है। इसके ज्यादा लंबी क्लास भी नहीं है और बहुत बड़ी है भी नहीं। मेरे ख्याल कितनी क्लास है वैल्यूएशन का, देखा है आपने कितनी क्लास है शेयर्स के? एक बार बताओ कितने घंटे की, ज्यादा बड़ा तो है भी नहीं। टेन ईयर के पीवाई सॉल्यूशन समझ में आ रहे हैं, अलग अलग तरीके से सॉल्यूशन। देखो सॉल्यूशन के अंदर मैंने डाले हैं क्वेश्चंस टेन ईयर के पीवाई के, होल्डिंग के नहीं डाले, जितने चैप्टर के डाले हैं वो आपने करने। नो वीडियो किसके, तीनों को मिला के वैल्यूएशन और शेयर्स के। जिसने एमेलगमेशन कर लिया वो वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स कर लेगा, ऑफ शेयर्स कर लेगा, और तीसरा वैल्यू एडिट। तो ये तो मान के चलो छोटे छोटे से टॉपिक्स हैं एनईपी वाले बच्चों के लिए। इसके साथ प्लस ए एस ट्वेंटी, ये एनईपी में है सिर्फ ए एस ट्वेंटी एनईपी वाले बच्चों के लिए करके जरूर जाना, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ट्वेंटी करके जाना है आपको। तो इसके अंदर मैं कोई स्पेसिफिक नहीं बता सकता, इसको छोड़ना ही नहीं है किसी हाल में। जिनका रेगुलर वालों का पेपर तो पहले उनको छोड़ना ही नहीं है, एसओएल वालों का तो अभी बहुत दूर है। इसके बाद एक और पार्ट आ जाता है आपका रेशो।
रेशो में सारे के सारे फॉर्मूले अच्छे से आना चाहिए और आपको उसका कैलकुलेशन भी देखना है। ट्वेल्थ वाला अगर हिस्सा भी आप रिवाइज करके चले जाते हो अपने, तो आप रेशो को अटेम्प्ट कर पाओगे एग्जाम के अंदर, ठीक है। इसके बाद एक थ्योरी है कॉर्पोरेट, आ, क्या नाम था उसका, कॉर्पोरेट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के नाम से है। इसके अंदर क्या क्या इंपॉर्टेंट है थ्योरी में, ट्रिपल बॉटम, ट्रिपल बॉटम, और क्या इंपॉर्टेंट, XBRL, और क्या है, आ, बोर्ड मीटिंग, बोर्ड मीटिंग कह रहा हूं, एनुअल रिपोर्ट, और क्या इंपॉर्टेंट है, CSR। ये कुछ पॉइंट इंपॉर्टेंट है जिसमें से क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं हर बार। थ्योरी के लिए टेन ईयर को मैं रिकमेंडेशन करूंगा, टेन ईयर में अच्छे से लिखा हुआ है और टेन ईयर में बहुत सही तरीके से आपको समझाया है जिसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो ये था हमारा ओवरऑल पूरे के पूरे चैप्टर्स में क्या है। मेरी कोशिश बस इतनी है कि जितनी ज़्यादा से ज़्यादा आपको हेल्प मिल पाए और सिस्टमेटिक तरीके से एग्जाम टाइम पे आप कम से कम समय देके और ज़्यादा से ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट को कवर करें, वो बेहतर रहने वाला है। सर एएस, हाँ हाँ एएस इस सेगमेंट रिपोर्टिंग वाला चैप्टर इसी का ही है, सी इसका पार्ट है, इसका पार्ट है, इसमें है ए एस सेवनटीन, इसमें से क्वेश्चंस आएंगे। छोटा सा एक हेडिंग है सेगमेंट रिपोर्टिंग का, किस तरीके से किया जाता है वो दे रखा है, ठीक है। इंड एएस, एक है इंड एएस, इंड एएस का इतना ज्यादा रोल आपके पेपर में नहीं है। जो पास्ट ईयर के क्वेश्चंस देखेंगे उसमें इंड एएस के कुछ पार्ट्स आए हुए हैं, बस उसको आपको गो थ्रू करके जाना है और नथिंग और कुछ भी नहीं करके जाना है। अब बात करते हैं सर, कुछ एक पेपर, कुछ एक पेपर बहुत बहुत टफ आए हुए थे। कब का पेपर की मैं बात करूं, एक मैं बात करना चाहूंगा दो हजार बीस इक्कीस, बीस इक्कीस के पेपर जो है ना वो थोड़े से टफ आए थे, क्योंकि वो पेपर हो रहे थे बीस और इक्कीस के at the time of corona. Corona के टाइम पे ओपन बुक एग्जामिनेशन था, तो सबसे टफ से टफ पेपर बनाने की कोशिश कर रहे थे। तो बीस इक्कीस का क्वेश्चंस पेपर अगर आप करते हो टेन ईयर में से, तो घबराने की जरूरत नहीं है और बहुत ज्यादा पैनिक नहीं करना कि यार अगर ऐसा पेपर आ गया तो हम क्या करेंगे, इस बात का ध्यान रखना, क्योंकि वो ओपन बुक एग्जामिनेशन के पेपर हैं, वो पेपर सेंटर पे नहीं हुए थे, तो ओपन बुक के पेपर डेफिनेटली क्या बनते हैं हमारे, टफ ही बन के आते हैं कि बच्चा कहीं से ढूंढ के ना कर ले, तो ऐसे क्वेश्चंस बनाओ जिसका आंसर कहीं भी ना मिले। तो बीस इक्कीस का पेपर देख के आपके माइंड में बिल्कुल भी ऐसा मत सोचना कि यार ऐसा पेपर आ गया तो हमें लगेगा कुछ कर ही नहीं पाएंगे एग्जाम में, फेल ना हो जाए। उसके बाद के पेपर को आप एनालिसिस कर सकते हो। आप तेईस का पेपर देख लीजिए, चौबीस का तो देंगे, और बीस इक्कीस से पहले के पेपर उठा लीजिए, उसको देख के एनालिसिस कर सकते हैं आप इसका। सर इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन में परचेज कंसिडरेशन आता है क्या? नहीं, इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन में परचेज कंसिडरेशन नहीं आता, वो आता है आपका एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन या फिर दैट इज एमलगमेशन आप कह सकते हो जिसके अंदर आता है। चलिए, तो ये पूरा का पूरा ओवरऑल एक ब्लूप्रिंट कह लो या फिर पूरा का पूरा आप कह लो कि किस तरीके से आपको प्रिपरेशन करना है। इस वाले स्लाइड पे मैंने एनईपी का बताया और यहाँ तक मैंने सीबीसीएस वाले बच्चों और एनईपी वाले बच्चों का जो अलग था वो कर दिया और यहाँ तक कर दिया। अब कुछ बच्चों का डिमांडिंग है कि सर कुछ चीजें करा दें जिसके ऊपर मैं अभी करवा दूंगा। आपके पास सभी के पास क्वेश्चंस पेपर जरूर होंगे, तो वो एक बार मुझे क्वेश्चंस पेपर WHATS APP पे कर दीजिए। पहला डिमांड है सर हमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करा दें, लास्ट ईयर का जो 2000 हमारा 23 में आया था, जिसको हम ईआर आ गए 2023 का पेपर करा दे, तो इसका पेपर मुझे भेजना पड़ेगा। और ये पेपर जो भी बच्चों का आता है इसके अंदर कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं बार बार, जैसे इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन का फोर फीचर वाला टॉपिक वो मैं करा दूंगा। और जो एक तो मुझे क्वेश्चंस पेपर चाहिए इसके सॉल्यूशन कराने के, एक तो डिमांडिंग में ये है। दूसरा क्वेश्चन आ रहा है कि सर इसॉप भी करा दो, ये भी करा देंगे। तीसरा क्वेश्चन आ रहा है सर एक और क्या कहने के लिए कह रहे थे आप, और अंडरराइटर, कल भी मुझे अंडरराइटर का क्लास लेना था लेकिन थोड़ा टेक्निकल इशू आ गया, नहीं ले पाया। और ये बाकी के चैप्टर्स, आज का मेरा सारा का सारा दिन आपके किस काम में गया, सारा का सारा टाइम चला गया आपका फोल्डर को अपडेट करने में, क्वेश्चन को अरेंज करने में। कल मेरा टाइम जाएगा ज्यादा से ज्यादा रीनेम करके आपको पीडीएफ देने में। सर किस नंबर पे भेजना है? आप जो भेजेंगे ना, जो कॉर्पोरेट का डाउट वाला नंबर है उस पे भेजेंगे। तो ये वीडियो मैं यूट्यूब पे भी डाल दूंगा, बच्चों को हेल्प मिल जाएगी। काफी सारे बच्चे ऐसे हैं जो सिर्फ यूट्यूब के हेल्प से ही पढ़ रहे हैं, चाहे जैसे भी पढ़ रहे हो, अपना अरेंजमेंट तो शायद उनको हेल्प मिले, तो वो मैं सारा का सारा ब्लूप्रिंट डाल दूंगा। बाकी हाँ, मैं आपके कोर्स के अंदर वो सारे के सारे पॉइंट्स बहुत सिस्टमेटिक करके, स्टार मार्क करके सब चीज अपडेट हो चुकी हैं। और जो भी थोड़ी बहुत टॉपिक्स के नेम है जो मैंने बताया उस हिसाब से मैं आपके कोर्स के फोल्डर को अपडेट कर दूंगा, जिससे आप क्विकली कम समय में पढ़ पाएं। अब एक चीज और, बच्चे कह रहे हैं सर मेरा कॉर्पोरेट का पेपर 27 को है और आज मेरे ख्याल हो गया 23, चार दिन में कॉर्पोरेट में हम क्या पढ़ें? फिर मेरे हिसाब से 24 को भी एक बच्चा ऐसा आएगा जो पूछेगा, और मुझे लगता है 25 को भी पूछेगा ये कि हमारे एक दिन बाद पेपर है कैसे करें। तो मैंने सिंपल बताया, मैं आपको इतना बता पाऊंगा कि ये ये पेपर में ऐसे ऐसे आएगा। अब उसमें से कौन सा चैप्टर आप सबसे जल्दी कर सकते हो वो टोटली डिपेंड ऑन यू। मैं ये नहीं कह सकता कि आपका हो जाएगा। हाँ, और अदर कोई सब्जेक्ट हो जैसे फंडामेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट हो या फिर आपका अदर सब्जेक्ट कॉस्ट अकाउंट हो गया, तो या कोई ऐसा सब्जेक्ट हो तो उसके अंदर डेफिनेटली बता सकता हूँ भाई ये क्वेश्चन कर लो, ये तो पक्का आने के चांसेस है। लेकिन कॉर्पोरेट के अंदर कॉन्सेप्ट ही इतने हैं कि इसमें से पक्के का कोई चांस बनता ही नहीं है। सर पास होने का थोड़ा कुछ बहुत देखो पास होने का तो देखो ये सब जो कर रहा हूं मैं, ये आपके पास होने के लिए तो कर रहा हूं कि इस, इस हिसाब से पढ़ लो। देखिए एसओएल वाले बच्चों के लिए तो बहुत सारा, मैं जैसे बता रहा था सारी चीजें मैंने आपको बताया, तो एसओएल वाले स्टूडेंट के लिए तो टाइम है, उसकी तो चिंता ही नहीं है। लेकिन जो रेगुलर वाला बच्चा है उनका एग्जाम 27, 28, 29 जो भी पढ़ रहा है, सीबीसीएस वाले बच्चे बहुत डरे हुए हैं। तो भैया corporate account का पेपर लेंदी होता है, बहुत लेंदी होता है। यूट्यूब पे वीडियो भी डला हुआ है, आप यूट्यूब पे देख रहे हो तो एक मैंने 40-50 घंटे में कोशिश की पूरा, उसमें काफ़ी अच्छे व्यूज़ भी आ रहे हैं, बच्चे उसको बहुत देख रहे हैं डेली बेसिस पे। लेकिन फिर भी जो बच्चा अभी स्टार्ट कर रहा है उसको कोई सिस्टमेटिक नहीं मिलता, तो मैं आपके लिए इतना कर सकता हूँ, जो बच्चा आज से आज से जो इस COURSE को बाय करता है उसकी वैलिडिटी एक साल कर दिए जाएंगे। अगर इनकेस आपका पेपर क्लियर, वैसे क्लियर हो जाएगा अगर आप अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखेंगे, अगर इनकेस आपका पेपर क्लियर नहीं होता तो मैं आपके साथ स्टैंड हूं, अगले साल मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाऊंगा, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। तो बस वही कहना चाहता हूं, एक आपको चांस लेना है, जिन बच्चों ने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा, पढ़ने की आप कोशिश करें, एटलीस्ट आप एक कॉन्फिडेंस लाएं कि मुझे करना है, that's it. तो होपफुली आप मेरी इन बातों को समझ पाएंगे और अच्छे से सुन भी रहे होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर कोई जानकारी चाहिए कि सर COURSE कैसे लेना है, नहीं लेना है, तो रिलेटेड डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, सारी की सारी चीज़ें फोल्डर अपडेट होके भी हो चुकी है। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पढ़ते रहिए, टाइम बिल्कुल भी ख़राब नहीं करना। वीडियो लंबी जरूर थी लेकिन आपको हेल्प जरूर मिली।